अगले पांच मिनट में हम जानेंगे क्यों होती है ghamoriya, हम इसको होने से कैसे रोक सके, Konsa powder ghamoriya के लिए सबसे अच्छा है और ghamoriya को ठीक करने के लिए घरेलू उपचार कौन से है। आपका स्वागत है Doctor ki baat में। मैं हूं dr manhar goswami, Pediatrician और आपका बच्चों का डॉक्टर। एक बार फिर हाजिर हूं एक नए वीडियो के साथ और आपको कुछ नया सिखाने के लिए। जैसे ही गर्मी का मौसम आता है हमारे शरीर पे ghamoriya होने लगती है और खास करके छोटे बच्चों में ये ज्यादा परेशान करती है। तो ghamoriya आखिर होती क्यों है? हमारे पूरे शरीर पर चमड़ी के नीचे पसीना बाहर निकालने वाली छोटी-छोटी स्वेट ग्लैंड्स यानी कि ग्रंथियां होती है। गर्मी के मौसम में इसका काम ज्यादा और बढ़ जाता है, ज्यादा पसीना बाहर निकालना पड़ता है। अगर ये स्वेट ग्लैंड ब्लॉक हो जाती है तो यहाँ पे एक दाना सा बन जाता है और ऐसे बहुत सारे दाने बन के ghamoriya बनती है और इसकी वजह से ही हमें खुजली होती है और जलन भी होती है और शरीर का तापमान भी बढ़ने लगता है। और ये ghamoriya खास करके ऐसे भाग में ज्यादा होती है जहाँ पे पसीना ज्यादा होता है, जैसे कि सिर के ऊपर के भाग में, गर्दन के आसपास, सीने के आगे और पीठ के पीछे के भाग में ghamoriya ज्यादा होती है। अब बात करते हैं हम ऐसा क्या करें ताकि ghamoriyo से बचा जा सके। इसके लिए आप खुद को और अपने बच्चों को जितना हो सके उतना धूप से दूर रखें और एकदम खुले, पतले और हल्के कॉटन के कपड़े ही पहने। दिन में दो बार नहाना चाहिए। उस वजह से आपके शरीर से पसीना कम होता है, शरीर में चिकनाहट कम होती है, शरीर का तापमान कम रहता है। सर पर ज्यादा तेल ना डालें और छोटे बच्चों की तेल मालिश गर्मी के मौसम में ना करें। इतना करने से ghamoriya होने से बचा जा सकता है। पर अगर पहले से ही ghamoriya हो गई है तो उसे ठीक कैसे करें और आप कौन से घरेलू उपचार कर सकते हैं इसको ठीक करने के लिए। सबसे पहले जो मैंने आगे ghamoriyo को रोकने के जो उपाय बताए हैं उसका पालन करें। Konsa powder सबसे अच्छा है? वैसे तो ghamoriyo के लिए ज्यादा पाउडर यूज करना अच्छा नहीं है, कई बार इससे ghamoriya और बढ़ सकती है, बट ज्यादा पसीना हो तो ghamoriyo को रोकने के लिए आप क्लोट्रीमाजोल डस्टिंग पाउडर का यूज कर सकते हैं। ये आसानी से कोई भी मेडिकल स्टोर में मिल सकता है। कैलामाइन और एलोवेरा युक्त lotion का यूज कर सकते हैं। इसे दिन में दो बार नहाने के बाद हल्के हाथों से ghamoriyo पे लगाना चाहिए। इससे शरीर ठंडा रहेगा, जलन और खुजली भी कम होगी और जल्दी से जल्दी आपकी ghamoriya ठीक हो जाएगी। जितना हो सके उतना पानी ज्यादा पिए और ज्यादा ऑयली वाला खाना मत खाइए। इतना करने से ghamoriya जल्दी से ठीक हो जाएगी। अगर यहां तक वीडियो देखा है और चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा। जी हाँ दोस्तों, मैं हूं dr manhar goswami, Pediatrician और आपका बच्चों का डॉक्टर। एक बार फिर आऊंगा एक नए वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ और आपको कुछ नया सिखाने के लिए। तब तक हेल्दी रहे, खुश रहे और अपने बच्चों का ध्यान रखें। धन्यवाद।